नमस्कार दोस्तों मौसम ताजे समचार में आप सभी का हारदिक स्वागत है और मौसम विभाग को लेकर अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है देश के कई राज्यों का मौसम इस वक्त बिगड़ा हुआ है दक्षणी भारत्य राज्यों में जमकर बरसात हो रही है क्योंकि केरल में मानसून की धमाकेदार एंट्रे हो गई है बाकी राज्यों बचे हुए है इस वीडियो में आपको बताएंगे चक्रवाती तूफान कौन-कौन से राज्यों में अपना पिर्चंड और रोध रूप दिखाने का तता दूस्तो कौन-कौन से राज्यों में मानसून कब सक्रे होगा जियां सातियों बता दें अगले 6 गंटों में बेहत गंबीर चक्रवाती तूफान में बदल सकता है विपर जो है चक्रवाती तूफान और दोस्तो ये जो चक्रवाती तूफान है अरब सागर की खाड़ी से उठा है यहाँ पर बता दे भारतिय मोसम विज्ञान विभाग के मताबिक तूफान के गुजरात तट से टकरानी की संभावना है लेकिन इसके असर से राज्ये में अगले पांच दिनों के दोरान तीज हवाएं और आंड़ी चलने की संभावना बनी हुई है दोस्तो बता दे कि आएमडी ने कहा है अगले तीन दिन के दोरान उत्तर पश्चिम उत्तर की और जो चक्रवाती तूफान है ये बढ़ सकता है और इसके बाद में उत्तर और उत्तर पूरू की और बढ़ सकता है या दोस्तो जो मुख्य कारण है वो चक्रवाती तूफानी है वहीं दोस्तो बता दे कि इस समय केरल में मानसून एंट्री कर गया है और केरल के साथ ही केरल करनाटक तमिलाडू आंदरप्रदेश पड़ुचेरी लक्षे दीप अंडमान और नीकोबार दीप समू यहाँ पर भार साथ के संकेत मौसम विबाग के द्वारा दिये गए है इस कारण दोस्तो किसान भाईयों के लिए बड़ी कुसकबरी है खरेब की फसल आची होगी जिसमें दोस्तो बाजराम मुख्य रूप से होता है मौसम से जुड़ी सभी राज्यों के बिल्कुल लेटेस्ट और सटिक जानकारी के लिए चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को प्रेस कर ले एक और बताते दोस्तो जो चक्रवाती तूफान विपर जो है इसका असर राजस्थान में भी देखने को मिल सकता है और राजस्थान के जो पैस्चे में इलाके हैं इनमें जैसल मेर जोदपूर बाडमेर बीकानेर चूरू सिरिगंगानगर हनमानगर नागोर यहाँ पर दोस्तों हलकी से मध्यम धर्जे की बारिश हो सकती है 37 रप्तार से आवा चलेंगी मौसम से जुड़ी सभी राज्यों के बिल्कुल लेटेस्ट और सटिक जानकारी के लिए चैनल सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को प्रेस कर ले किस राज्यों से वीडियो देख रहे हैं बताएं